हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं Pennar Industries Ltd से रिलेटेड। रीज़न क्या है? रीज़न सिंपल है कि हमारे पास काफ़ी क्वेश्चंस इससे रिलेटेड आ रहे हैं कि पेनार इंडस्ट्री में किया क्या जाए, ओके, और बहुत सारे क्वेश्चन पुराने टाइम से ही पेंडिंग है। और शेयर अगर हम बात करें तो 163 का हाई लगा के 135 पे आया भी है और इस शेयर को हम 90 रुपीज़ से बताते आ रहे हैं, ठीक है ना। तो इस चीज़ को भी आपको ध्यान में रखना है। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना। मैं आपको लेवल्स बताते हुए नजर आऊंगा, क्या है क्या नहीं है वो भी बताते हुए नजर आऊंगा। बट इससे पहले आ, सब चीज़ बात करूं, आपको डिस्क्लेमर देना चाहता हूं कि ये शेयर आ, मैंने मेरे पास तो नहीं है, बट हाँ किसी ना किसी के पास ऐसा हो सकता है जिसे मैंने इन्फॉर्म किया हो, तो इसलिए बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है आपको, थोड़ा सा उसके हिसाब से आपको देखना है, है ना। खुद की स्टडी करना जरूरी है या अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछना है, ठीक है ना। किसी के कहने पर, मेरे कहने पर आपको लेने की जरूरत नहीं है। सिंपली जो वीडियो है एडुकेशनल पर्पज से बनाई जाती है। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, I am small cap investor, channel को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करिए। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चीज़ों को सीखे। सीखेंगे तो क्या होगा? सीखेंगे तो ये होगा कि हमने कल वीडियो बनाई थी और मैंने बताया था कि मार्केट में गिरावट है, बट मैंने आपको लेवल्स दिए थे। मैंने आपको बताया था कि मार्केट इस लेवल से ना मुड़ती हुई नजर आएगी, मार्केट यहाँ से एक टर्न अराउंड आ सकता है। और अगर आप मार्केट को देखोगे, ठीक है, तो मैं यहाँ पर आपको दिखाना चाहूंगा, ठीक है, मैं यहाँ पर ले जाता हूँ आपको, तो आपको यहाँ पर पता चलेगी। देखिए निफ्टी निफ्टी SMALLCAP को देख लेते हैं, क्योंकि हम SMALLCAP और मिड कैप को ज़्यादा यहाँ पर ट्रैक करते हैं, तो SMALLCAP को ही देखूंगा। देखिए जो अभी भी लिखा हुआ है ना, ये लाइन मैंने ड्रॉ की थी और इसी लाइन से टच करके, है ना, इसी लाइन को टच करके ऊपर की तरफ, सेम एज it is. यहाँ पर अगर मैं निफ्टी मिड कैप की बात करूँ तो मिड कैप में भी आपको पता चलेगा कि उसी चीज को, उसी लाइन को टच करके ना ये आगे थोड़ा सा नीचे आके, है ना, ये नीचे आया। मेरा था कि यहाँ तक शायद आ सकता है अगर मार्केट गिरा तो, बट नहीं गिरा, ठीक है, यहाँ से आ गया और अच्छी बात है, ठीक है ना। ये भी एक यहाँ पर सपोर्ट की तरह काम कर रहा है, अच्छी बात है। तो क्या है, यही होता हुआ नजर आता है कि आपको लेवल्स पता चल जाते हैं, आपको समझ में आ जाता है कि मार्केट किस तरीके से किस दिशा में बहती है, है ना। और इसी को अगर सब सीखना चाहते हैं तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर basics to advance, technical research, fundamental, कब लेना है, क्यों लेना है, किस लिए लेना है, किसके लिए लेना है, शेयर कब भागते हैं, शेयर कब गिरते हैं, ये क्यों, क्या, कैसे, किस लिए के जवाब आपको मिल जाएंगे, है ना। और आप खुद ही यहाँ पर ट्रैक कर पाओगे। इस कोर्स को करने के बाद एक साल का एक्सपीरियंस ले लीजिएगा, जैसे कोर्स कराया जाएगा उसके बाद आपको पता चलेगी कि आप खुद ही पता कर पाओगे कि मार्केट में एक्चुअली चल क्या रहा है और किस दिशा में मार्केट जा रही है, किस दिशा में मार्केट नहीं जा रही है। पूरा कोर्स है, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, ऑनलाइन नोट्स है, पच्चीस हज़ार रुपये का कोर्स है पर बट बात करेंगे तो आपको यहाँ पर बात करके देखिए, इसका भी एक सॉल्यूशन मैं मेरे पास है, वो हम यहाँ पर देख लेंगे। बाकी काम करना है किसी को तो same number double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए, कॉन्टैक्ट करिए, साथ में काम करके देखिए। पोर्टफोलियो छोटा हो बड़ा कोई फर्क नहीं पड़ता, बट एक बार बात करके देखेंगे तो होगा ये कि आप शायद जिस दशा गति से चल रहे हो उससे थोड़ी सी स्पीड पकड़ लो। स्टिल यहाँ पर आप बात करके देखिए काम तो आपको समझ में आ जाएगा। लाइक COMMENT SHARE, चैनल को SBSCRIBE कर दीजिएगा, ठीक है ना। वीडियोस को जाके देखिए, सीखिए। तो हम बात कर रहे हैं Pennar Industries की। Pennar Industries है क्या? तो यहाँ पर देखिए multi location multi product company है। मैन्युफैक्चरिंग, प्रिसीजन इंजीनियरिंग, प्रोडक्ट और pre engineering building system and hydraulic and warehouses solution में कंपनी काम करती हुई नजर आती है, ठीक है ना। यहाँ पर आप देखिए स्टील और यहाँ पर इस इंजीनियर से रिलेटेड यहाँ पर इनके ये काम करती हुई दिखाई देती है। आप चाहो तो इनके प्रोडक्ट पोर्टफोलियो में क्या क्या चीजें हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। रिवेन्यू स्प्लिट देख सकते हैं, क्लाइंट की बात करें तो इनके क्लाइंट्स देख सकते हैं, बड़े-बड़े इनके क्लाइंट्स हैं। ऑर्डर बुक की बात करें तो अच्छी खासी ऑर्डर बुक ये पुरानी दे रखी है वो है, ठीक है ना। कंपनी का रेलवे सेगमेंट में भी अच्छा खासा काम करती हुई नजर आ रही है। इनकी वेबसाइट पर विजिट कर लीजिए तो आपको इनके प्रोडक्ट से रिलेटेड, इनकी सर्विसेज से रिलेटेड पूरा का पूरा एक आइडिया लग जाएगा कि कंपनी क्या करती है, किस तरीके से करती है, मैनेजमेंट क्या है, आपको अच्छा खासा पता चलती हुई नजर आएगी। आगे बढ़ते हैं और जानते हैं। तो देखिए सबसे पहले कंपनी की बात करूं तो मार्केट कैप 1812 करोड़ रुपए की मार्केट कैप है। तो SMLLCAP शेयर है, तो हमारे चैनल का नाम ही SMLLCAP है। तो हमारी एक्सपर्टीज है कि हम छोटे-छोटे शेयरों को जब होते हैं तो पकड़ने की कोशिश करते हैं ताकि सो that हमें एक अच्छी रिटर्न मिले, है ना। नाइनटीन रुपीज का, नाइनटीन का पी है, इंडस्ट्री का पी बाईस का है, तो सस्ता नजर आता है, बट सस्ता और महंगा कुछ नहीं होता, इस चीज को याद रखिएगा, ठीक है ना। जब चीजें भाग रही होती है तो ज़्यादा पी वाला ही भागता है, और जब चीजें नहीं भाग रही होती है तो कम वाला भी नहीं भागता। तो इस चीज को भी आपको देखना है पी के बेसिस पे। हाँ, एक आइडिया लग जाता है कि आप जिस शेयर में ट्रेड कर रहे हो उसमें आपका कितनी रिस्क जुड़ी हुई है, कितनी रिस्क नहीं जुड़ी हुई है, वो एक इंडिकेशन जरूर आपको पी दे देता है, ठीक है ना। बट याद रखिएगा पी का शेयर के भागने या गिरने से कोई फर्क नहीं पड़ता, इस चीज को याद रखिएगा, है ना। हाँ, ये अब ये पड़ेगा कि हाँ पी शेयर भाग रहा है तो पी ऑब्वियस सी बात है बढ़ेगा, शेयर गिर रहा है तो पी यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है कम होगा, ठीक है ना। इस चीज को याद ध्यान रखिएगा। शेयर गिरने और भागने का मतलब है अर्निंग से, है ना, कंपनी की अर्निंग पे सब चीज डिपेंड करती है। तो आगे बढ़ बात करते हैं तो इन्वेस्टर्स में जाए तो आपको समझ में आएगा promoters as it is 39.75% की होल्डिंग रखे हुए हैं। एफ आईज की बात करें, एफ आईज 4% है ना। डी आईज की बात करें 0.35% जो कि यहाँ पर बढ़ते हुए नजर आए हैं। पब्लिक की बात करें, पब्लिक के पास भी यहाँ पर छोटी मोटी सी यहाँ पर होल्डिंग यहाँ पर नजर आती है।
इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे तो बाइंग सेलिंग यहाँ पर चलती रहती है, वो चीज़ें भी आप यहाँ पर देख सकते हो। और बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि कंपनी के नंबर्स, कंपनी के नंबर्स की तरफ आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कंपनी अच्छा कर रही है, ठीक है ना। ईयरली क्वार्टरली ईयरली बेसिस पे कंपनी के जो नंबर्स है सेल साइड में वो बढ़ते हुए नजर आए हैं। प्रॉफिट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखोगे हाईएस्ट एवर है जो पिछले बारह क्वार्टर में नहीं आए। नेट प्रॉफिट देखोगे, ठीक है ना, वो भी यहाँ पर हाईएस्ट एवर है। एज वेल एज यहाँ पर देखिए कंपनी का मार्जिन भी अच्छा खासा आता हुआ दिखाई दे रहा है, तो कंपनी यहाँ पर अच्छा खासा काम कर रही है, ठीक है। ईयरली बेसिस पे कंपनी की सेल्स यहाँ पर ठीक ठाक नजर आती है, इतना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम कंपनी ने करके नहीं दिखाया, बट धीरे धीरे ग्रेजुअली यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आ रही है। रिजर्व्स कंपनी के बढ़ रहे हैं, बोरिंग्स है कंपनी के पास, याद रखिए, और इस क्वार्टर में बढ़ी हुई थी सितंबर में। कंपनी ने 55 करोड़ रुपीस वर्किंग प्रोग्रेस में भी लगा रखे थे, ठीक है। कैश भी पड़ा हुआ है कंपनी के पास थोड़ा बहुत। तो कंपनी की बात करें, छोटी कंपनी के हिसाब से अच्छा काम कर रही है, अच्छी चीज है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी देखिएगा कि हाईएस्ट एवर टॉप पर बैठा हुआ है, तो इस चीज को भी थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ठीक है। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर पेनार के चार्ट से रिलेटेड बातें करेंगे, ठीक है ना। बट उससे पहले पेनार में बात करें, आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल INVESTFOREVER को, I am Smallcap Investor channel को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट और नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि इस तरीके के वीडियो मिलते रहे। बाकी सीखना है तो आप यहाँ पर सीख भी सकते हैं। तो पेनार देखिए, अगर मैं यहाँ पर दिखाऊं तो देखिए 82 रुपीज़ का स्टॉक 80 रुपये पे जब ये शेयर था तब यहाँ पर बताया था, और यहाँ पर हाई कितना लगाया, हाई लगाया 163, मतलब पैसा ऑलरेडी डबल हो चुका है। जहां से बताया था वहां से पैसा डबल हो चुका है और यही टारगेट हमने दिए भी थे। इसके बाद 80 रुपये पे यहाँ पर दोबारा बताया था, ठीक है ना, और यहाँ पर बात करें 108 रुपये भी बताया था, ठीक है ना। अलग अलग टाइम पे अलग अलग तरीके से जो चार्ट कह रहा था उसके हिसाब से हमने यहाँ पर बातें करी है। आज क्या कह रहा है चार्ट, उससे रिलेटेड बातें करेंगे, ठीक है। तो यहाँ देखिए शेयर अच्छा खासा भागा, अच्छा खासा भागने के बाद एक गिरावट होती हुई दिखाई दी, प्रॉफिट बुकिंग आई, ठीक है ना। और क्या होता है कि जब चीजें भाग जाती है ना तो प्रॉफिट बुकिंग भी बीच बीच में जरूरी है, लगातार चीजें नहीं भागती। बट अभी क्या हो चुका है कि लोगों को बहुत ज्यादा रिटर्न की एक्सपेक्टेशन होने लग गई है कि केवल रिटर्न चीजें उन्हें, उन्होंने कोई शेयर लिया तो केवल ऊपर ही जाएगा, यही उनके माइंड में रहता है। ये नहीं देखते कि ऊपर जा, जा शेयर कभी भी एक दिशा में नहीं भागता, और जो एक दिशा में भागता है ना फिर वो एक दिशा में गिरता भी है, फिर वो सर्किट वाले स्टॉक होते हैं। आप देखोगे कि शेयर यहाँ पर भागा गिरा भागा गिरा भागा गिरा भागा गिरा भागा गिरा, तो इस तरीके से चलते चलते चीजें चलती है, है ना। तुरंत रिटर्न नहीं मिलते, ठीक है। आपको बस ये देखना है कि आपने किसी कंपनी में जो इन्वेस्ट किया है वो कंपनी अच्छी है या नहीं है, ठीक है ना। अभी तक मैंने पूरा आपको ब्यौरा देता हुआ नजर आया, मैंने आपको बताया इसके फंडामेंटल्स के बारे में, मैंने इसकी बैलेंस शीट के बारे में बताया। तो इसकी बैलेंस शीट क्या कह रही है वो आपको समझना बहुत जरूरी है। जब वो समझते हुए नजर आओगे, ठीक है ना, फिर आपका होराइजन देखना पड़ेगा कि आपका होराइजन क्या है। अगर आपको 10 दिन 15 दिन 20 दिन एक महीने में पैसे चाहिए तो वो स्टॉक्स अलग होते हैं, फिर आपको उस नजरिए से उस तरीके से काम करना होगा। बट अगर आपको इन्वेस्टमेंट पर्पज से देखना है तो आपको ये नहीं देखना कि शेयर इतना गिर गया, शेयर उतना भाग गया, है ना। आप भाग रहा है तो आप पकड़ रहे हो, भाग गिर रहा है तो आप यहाँ पर रो रहे हो, तो आपको ऐसा करने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। ऐसा करके केवल केवल आप अपने आप को ही परेशान करोगे और किसी को नहीं, अपने पोर्टफोलियो को परेशान करोगे और खुद को परेशान करोगे। इसलिए क्या है, इसलिए हमेशा कहता हूँ कि सीखना बहुत जरूरी है। जब तक सीखोगे नहीं तब तक समझोगे नहीं, और जब तक समझोगे नहीं तब तक यहाँ पर आप पैसा कैसे बना पाओगे, है ना। तो सीखा मैंने भी है, टाइम दिया है, ईयर्स का एक्सपीरियंस है, तब जाके यहाँ पर आज मैं जब चीज़ें लेता हूँ तो मुझे अगर गिरता भी है तो मुझे समझ में आता है कि ठीक है आज गिरा है कल ये भाग जाएगा। क्यों? क्योंकि अच्छा शेयर है। आज भी अगर मार्केट, मैंने पहले ही बता दिया यहाँ से बाउंस बैक हो जाएगी तो मुझे डर नहीं लगा, ठीक है। पोर्टफोलियो लगभग पाँच छः परसेंट कल की डेट में गिरता हुआ नजर आया, पर डर नहीं लगा। क्यों नहीं लगा? क्योंकि मुझे पता है अच्छे शेयर है, बाउंस बैक कर जाएंगे, और आज उनमें से आधे से ज़्यादा बाउंस बैक भी कर गए। तो बाउंस और चार चार पाँच पाँच छः छः परसेंट सात सात आठ आठ परसेंट तक भागे है, तो मुझे कोई परेशानी वाली बात नहीं है। तो उसी चीज़ को मैं यहाँ पर देखता हूँ और उसी चीज़ को आपको देखना है। अभी क्या कह रहा है, अभी बात करें तो नेगेटिव दिखाई देता है, बट मुझे लगता है कि यहाँ से अब बाउंस बैक हो जाएगा। अब यहाँ पर एक थोड़े दिन कंसोलिडेशन करेगा और करने के बाद ऊपर जाता हुआ नजर आएगा, और यहाँ पर 163 पर फिर प्रॉफिट बुकिंग आएगी। तेजी कब होएगी? जब ये 163.4 के ऊपर निकलेगा तब ये तेजी होती हुई नजर आएगी और शेयर ऊपर जा सकता है। बट अभी नेगेटिव है, अगर इस लेवल को तोड़ा आज का 130 का तो याद रखिएगा शेयर का यहाँ पर जो आ रहा है ना सपोर्ट, वो सपोर्ट लगभग लगभग सीधे 113 के आसपास और यहाँ पर 110 111 के आसपास आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो डरने वाली बात नहीं है, ठीक है ना। सही तरीके से आपको देखना है कि आप 4 दिन के शेयर लेने के लिए आए हो या 6 महीने या 1 साल के लिए लेने आए हो या एक, पाँच साल 10 साल के लिए लेने आए हो, ठीक है ना। अपने आप को उस कैटेगरी के हिसाब से चूज करो, है ना, फिर उसी हिसाब से ट्रेडिंग करो, ठीक है। अगर आप सोच रहे हो कि इन्वेस्टमेंट करके गिरेगा नहीं तो ऐसा कुछ नहीं है, और आप सोच रहे हो कि स्विंग में पैसा ही बनेगा तो स्विंग में भी पैसा बनेगा, बट फिर उसके स्टॉक्स अलग होते हैं, ठीक है ना। वो हम करते हैं, अच्छा खासा काम करते हैं, ठीक है ना। हमने पिछले एक दो वीक के अंदर अंदर अच्छे खासे पैसे अलग अलग स्टॉक्स में जब मार्केट चली नहीं रही उसमें हमने अर्न करके दिखाए है, ठीक है ना। तो उस तरीके से आपको यहाँ पर काम करना है। तो शेयर यहाँ जैसे ही 135 के जाएगा, यहाँ से निकलना बहुत जरूरी है, 143 को निकलता है तो यहाँ पर तो फंडामेंटली अच्छे नजर आते हैं, ठीक है। थोड़ा टाइम लग सकता है इस शेयर में, बट आपको अपने हिसाब से देखना है कि आपकी कैपेबिलिटी कितनी है। ओके, एक स्टॉप लॉस चाहो तो लगा सकते हो, और जब भी टॉप पे लो, हमेशा याद रखिए जब भी टॉप पे शेयर को लो, ठीक है ना, तो टॉप पे लेने पर याद रखिए स्टॉप लॉस को फॉलो करो, ठीक है ना। अगर क्या, ताकि अगर चीजें नीचे भी आए तो आप थोड़े से लॉस में निकल जाओ, बट स्टॉप लॉस आप फॉलो नहीं करते, है ना, आपको लॉस करने की आदत नहीं है, आप लॉस करना नहीं चाहते, तो लॉस अगर आप लॉस बुक करना एक अच्छी बात होती है, इस चीज को हमेशा याद रखिएगा। बहुत कम लोग बताते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ, लॉस बुक करना कभी-कभी बहुत अच्छी बात होती है, ताकि आप बड़े लॉस से बच जाओ, ठीक है ना। दोबारा मौका मिलेगा तो अब आप खरीदोगे, फिर पैसा बन जाएगा। या तो फिर जब इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो ऐसी जगह पर खरीदो जहां पर रिस्क ही कम हो, बिल्कुल नीचे खरीदोगे तो ही इन्वेस्टमेंट माना जाता है। ऊपर के लेवल पे केवल यहाँ पर ट्रेडिंग होती है और कुछ नहीं। तो वो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करो और जितना हो सके चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करने के बाद इन नंबरों को नोट करके कोर्स करिए, सीखिए। बार बार कह रहा हूँ पच्चीस हजार की तरफ मत देखिए, बात करके देखिए, पच्चीस का भी सॉल्यूशन बता दूंगा। बाकी यहाँ पर सीखेंगे तो और अच्छा रहेगा। Thank you so much, God bless.